नमस्कार, आज हमारे साथ मौजूद हैं शिखर अग्रवाल, जो कि निषाद पार्टी के उत्तर प्रदेश महासचिव भी हैं। साथ ही एक बड़ा मामला जो 2018 में हुआ था, जिसको syana hinsa के रूप में जाना गया था, जिसमें एक इंस्पेक्टर भी शहीद हुए थे, जिनका हत्या का आरोप सीधा-सीधा शिखर अग्रवाल पे लगा था और जिसके बाद उन्हें जेल भी जाना पड़ा था। इसकी ज़्यादा जानकारी के लिए आज हम ज़्यादा बात करेंगे शिखर अग्रवाल से। शिखर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका NewZ World India पे।
धन्यवाद। NewZ World India की टीम का मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप लोग आज मेरे वक्तव्य के लिए, साक्षात्कार के लिए उपस्थित हुए हैं।
शिखर जी, मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि शिखर अग्रवाल कौन है आखिर?
शिखर अग्रवाल एक आंदोलन का नाम है। शिखर अग्रवाल कोई मूल रूप से एक व्यक्ति नहीं है। शिखर अग्रवाल एक विचारधारा का नाम है। जनपद में और प्रदेश में जो भी व्यक्ति निर्बल, गरीब, शोषित, वंचित, दलित, मजलूम, बेजुबान है, उसकी आवाज़ का नाम आज शिखर अग्रवाल है। निषाद पार्टी उत्तर प्रदेश का महासचिव मैं शिखर अग्रवाल हूँ।
शिखर जी, आपके ऊपर जो सबसे बड़ा कलंक है, एक इंस्पेक्टर की हत्या का आरोप है, जिसके बाद आप जेल भी गए थे। तो मेरा कहना यह है कि शिखर अग्रवाल रक्षक है या भक्षक है?
आरोप प्रत्यारोप सामाजिक और राजनीतिक जीवन का एक हिस्सा है। ये सुबह और शाम की तरह, दिन और रात की तरह राजनीतिक जीवन में, सामाजिक जीवन में आने जाने वाली चीज़ें हैं। मैंने अपने जीवन में आज तक एक चींटी तक की हत्या नहीं की। इंसान की हत्या तो मेरे लिए बहुत शर्मनाक विषय है। हालांकि मेरे ऊपर हत्या का अब कोई आरोप भी नहीं है। पुलिस ने अपनी जांच में मुझे 302 हत्या के आरोप से बाइज्जत बरी करा है। मेरे ऊपर 307 की धारा लाई पुलिस ने करी है और मुझे भरोसा है कि गरीब, निर्बल, शोषित, वंचित, कश्यप, केवट, मल्लाहों की दुआओं से मैं एक दिन बाइज्जत बरी होके आऊंगा।
शिखर जी, उत्तर प्रदेश में निषाद पार्टी ने जन्म लिया है और जिसमें आप महासचिव भी हैं। क्या इरादा निषाद पार्टी का है? आने वाले चुनावों की क्या तैयारियां निषाद पार्टी कर रही है?
उत्तर प्रदेश में होने वाले त्रिस्तरीय पंचायत चुनावों को लेकर निषाद पार्टी ने ऐलान कर दिया है। पार्टी पूरे राज्य के अंदर हर जिला पंचायत सीट पर अपने प्रत्याशी उतार रही है और जितनी भी ग्राम पंचायत सदस्य सीटें हैं, ग्राम पंचायत अध्यक्ष सीटें हैं, ग्राम प्रधान सीटें हैं, सरपंच सीटें हैं, पंच सीटें हैं, उन सभी पे पार्टी अपने सिंबल पे और अपने दम पे चुनाव लड़ जीत दर्ज कराएगी। 2022 में उत्तर प्रदेश की सरकार के अंदर एक मछुआरे का बेटा, एक नाव चलाने का बेटा डॉक्टर संजय nishad उस कुर्सी पर आसीन होंगे। ऐसा संकल्प लेके हम सभी ने अपने परिवारों का परित्याग कर दिया है। अब हम जब चैन की रोटी और चैन का पानी पी पाएंगे जब माननीय मान्यवर डॉक्टर संजय कुमार nishad जी को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर देख लेंगे।
क्या लगता है आने वाले चुनावों में क्या किसी पार्टी से गठबंधन रहेगा आपका?
हमारा भाजपा से जो गठबंधन हुआ था वो इस शर्त पे हुआ था कि 17 जातियां जिनका आरक्षण संविधान में 66वें अनुच्छेद पे तुरिया के नाम से है, उनकी उपजातियां जो मछुआरों से संबंधित हैं उनको एससी का प्रमाण पत्र दिलवाया जाएगा। लेकिन आज तक भी भारतीय जनता पार्टी ने अपना वो वादा पूरा नहीं करा है। हमें मजबूरन में अगर भारतीय जनता पार्टी अपने वादे को नहीं निभाती है, गठबंधन तोड़ना पड़ेगा। उत्तर प्रदेश के अंदर 160 सीटें मछुआ बाहुल्य हैं, जिन पे 80,000 से लेकर 1,40,000 तक मछुआरों की आबादी है। हम 403 की 403 विधानसभा लड़ाएंगे और मछुआरों की सरकार उत्तर प्रदेश में कायम करेंगे।
अक्सर देखा जाता है विवादों से आपका नाता रहता है, नए नए आंदोलनों को आप जन्म देते हैं, क्या होता है इस सबसे?
भारत की आज़ादी, भारत का स्वर्णिम इतिहास आंदोलनों से आंदोलनों से प्रेरित रहा है। इतिहास राजनीति की मां है, आंदोलन राजनीति का पिता है। इतिहास जाने, आंदोलन करें, राजनेता बने। किसी भी राजनेता को अपना जीवन यापन करने के लिए, जनता के मुद्दों को उठाने के लिए जन आंदोलनों का आह्वान करना और उन्हें संपूर्ण करना उसके जीवन का एक अन्न है। आज भारत को भारत कहते हैं, इससे पहले अंग्रेजों के शासनकाल में इसे ब्रिटिश इंडिया कहते थे, उससे पहले मुगलों के काल में इसे हिंदुस्तान कहते थे, आर्यों के काल में आर्यव्रत कहते थे, निगटों के शासन में भारत का नाम जम्मू द्वीप हुआ करता था और उससे पहले भारत की संस्कृत का नाम nishad संस्कृत था। ये देश उन जातियों का देश है जो विविधताओं में बटी हुई हैं। ये उन जातियों का देश है जो गरीब हैं। ये उन जातियों का देश है, ये कोई मालदारों का देश नहीं है। ये विकासशील देश है, ये विकसित देश नहीं है। गरीब को उसका हक दिलाने के लिए nishad पार्टी मैदान में है और जब तक एक एक गरीब को पूरे भारतवर्ष में उसका हक नहीं मिलेगा, nishad पार्टी सुख चैन अमन से नहीं बैठेगी।
शिखर जी, जेल में जिस दौरान आप बंद थे उस दौरान आपने एक किताब भी लिखी थी, क्या है उस किताब में, क्या बताना चाहेंगे आप हमारे दर्शकों को?
मैंने युवाओं को इस उद्देश्य से वो किताब लिखी है कि युवा बेरोजगार छात्र नौजवान पढ़ेंगे और किसी उन्मादी भीड़ का हिस्सा वो अपना ना बनेंगे। उनके परिवारों को वो क्षति, वो दंश, वो दुख ना झेलना पड़ेगा जो दुख, जो दंश, जो क्षति मेरे परिवार को झेलनी पड़ी थी। मैंने उस किताब में युवाओं को ध्यान में रखते हुए ऐसे शब्दों का संकलन किया है। तैंतीस हजार शब्दों का संकलन मैंने उस पुस्तक के अंदर किया है। ऐसे शब्दों का संकलन किया है जो उनके भविष्य के लिए, जो उनको मार्गदर्शन का कार्य करेंगे। युवा अब बेरोजगार अब, किसान अब, नौजवान अब, छात्र अब किसी अन्य पार्टी के भरोसे ना रहेगा। अब गरीबों का झंडा, गरीबों की टोपी मैदान में उतर आई है और जंग का ऐलान कर चुकी है। हम तंत्र मंत्र यंत्र और षड्यंत्र सारी परिकल्पनाओं से, सारे प्रपंचों से उत्तर प्रदेश की सत्ता पाने के लिए, गरीबों को सत्ता में उनका अधिकार दिलाने के लिए कमर कस के बैठी है।
मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है शिखर जी, आज किसान आंदोलन कर रहा है, तमाम राजनीतिक पार्टियां किसान का मंच साझा कर रही हैं, निषाद पार्टी आखिर क्यों किसानों का समर्थन नहीं कर रही है, आप इस पर क्या कहेंगे?
निषाद पार्टी हमेशा से ही भारत के किसान का सम्मान करती है और उनके हर दुख सुख में उनके साथ है। परंतु किसान का नाम लेके कुछ बहरूपिये देश में अराजकता का माहौल, देश में अशांति का माहौल, देश में आतंकवाद का माहौल, देश में खालिस्तान का माहौल, ऐसा माहौल जो भारत की मूल भावना के, भारत की संवैधानिक भावना के खिलाफ है, उसे बना देना चाहते हैं। हम कभी किसी ऐसे उन्माद का समर्थन नहीं करते हैं जो भारत की एकता, अखंडता, संप्रभुता को, अक्षुण्णता को शून्य करता हो, नुकसान करता हो, खराब करता हो। हम सिर्फ और सिर्फ असली किसान के साथ हमेशा खड़े हुए हैं। हमारी सरकार आने के बाद उत्तर प्रदेश के समस्त किसानों को निःशुल्क पानी दिया जाएगा। ये निषाद पार्टी के घोषणा पत्र का वादा है।
बहुत बहुत धन्यवाद शिखर जी, आपने हमसे बात साझा की। ये थे Shikhar Agrawal, Bulandshahr से NewZ World India के लिए लोकेश कुमार।